पना हो गई रक्षित की मा पिशाचिनी के धोके की शिकार बनी धोके बाज महिमा वो कहते हैं ना कि धोके का अंजाम भी धोका ही होता है और आज शेरगिल हाउस में भी कुछ ऐसा ही हुआ है महिमा शेरगिल कहो या लाल चकोर आज रक्षित की मा की कहानी हो गई है खत्म दिव्या दृष्टी की कहानी अब आखरी पड़ाव पर आ गई है और ऐसे में शो में आ रहे हैं एक के बाद एक ट्विस्ट दिव्या दृष्टी और अक्षित मिलकर लाल चकोर और पिशाचिनी से जंग लड़ रहे थे तो वहीं लाल चकोर और पिशाचिनी भी इन तीनों से काल विजह रत्न हासिल करने की प्लानिंग कर रही थी लेकिन अब आगया है ट्विस्ट क्योंकि पिशाचिनी ने अपनी ही साथी लाल चकोर को धोका दे दिया है और लाल चकोर का खात्मा ही कर दिया है सकती है यहां लाल चकोर की कहानी हो गई है खत्म तो वहीं पिशाचिनी अब अपनी जीत पर खुशिया मना रही है एक बार फिर पिशाचिनी के पास दो दिव्या रत्न आ गये हैं और अब उसे चाहिए सिफ काल विजह रत्न दिव्या दृष्टी और रक्षित के होते पिशाचिनी के लिए ये रत्न हासिल करना इतना आसान भी नहीं होगा अब इससे पहले की दृष्टी खंजर से पिशाचिनी पर वार कर पाती वो तो हो गई गायब यानि की कहानी फिलहाल अधूरी रह गई है जो जल्द ही पूरी भी होगी चलिए अब चलते हैं महिमा शेरगिल यानि वैशनवी के पास जिनका शो में सफर आज खत्म हो गया है तो वो अपने सेट को अब कितना मिस करने वाली है चलिए जानते हैं एक साल के सफर में महिमा शेरगिल के कई रूप हमें देखने को मिले ये पूरा सफर एजा आर्टिस्ट वैशनवी के लिए कैसा रहा ये भी वैशनवी ने हमारे साथ शेर किया So it was wonderful, what a journey. I'm really grateful to Mukta Dhonji and Star Plus and Fireworks, Pradeepji everyone and Arshadji for giving me this opportunity to play this whole graph of you know, Mahima That's Riddhima, that's Riddhima for you. Mahima to Lal Chakor. It's like a whole lifetime. मैंने में सब कुछ कर लिया इस शो में, negative से, positive से, comedy से, सब कुछ. In एक साल में I have lived a thousand characters, you can say. Lal Chakor का घातना तो हो गया है, लेकिन पिशाचिनी को सबक सिखाना अभी बाकी है. अब देखना ये है कि पिशाचिनी के साथ, जब दिव्या दृष्टी की आखरी जंग होगी, तब इस कहानी में कौन-कौन से ट्विस्ट आएंगे. मुंबाई से नवीन सिंग भार्दवाच की रिपोर्ट, E24.